स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम Philip Larkin के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, बहुत ही कमाल के मेरे पर्सनल फेवरेट poet हैं। कमाल के वर्क्स इनके। देखें क्या खास बात है। जी हाँ, Philip Larkin British poet, novelist और जैज क्रिटिक रहे हैं ये। लार्किन को माना गया है सबसे महान इंग्लिश पोइट्स में से, अगर हम ट्वेंटी सेंचुरी की बात करें तो, मतलब नाइनटीन फिफ्टीज़ के की बात करें। इनका जन्म हुआ था कॉवेंट्री, इंग्लैंड में। Kings Henry the eighth school में इन्होंने पढ़ाई करी और फिर सेंट जॉन्स कॉलेज Oxford में इनकी आगे की शिक्षा हुई। यूनिवर्सिटी के बाद लार्किन ने एक लाइब्रेरियन के रूप में काम किया श्रॉपशायर में, और फिर ये हल में इन्होंने जाना गए ये। वहाँ से उस समय डायरेक्ट मेट्रो जाया करती थी 1955 में, और वहाँ पे ये हेड लाइब्रेरियन बने यूनिवर्सिटी के अंदर। बाकी की ज़िंदगी इन्होंने हल में ही, ये शहर का नाम है, और वहीं से इन्होंने पोएम्स लिखनी चालू करी। नॉवल भी लिखे थे इन्होंने अपनी शुरुआती करियर में, जिल और गर्ल इन विंटर के नाम से। शुरू से ही इनका ध्यान रहा है कि ज़िंदगी और मौत से जुड़ी हुई बातें अक्सर ये लिखता करते थे, डिस्कस किया करते थे। यही कारण है कि इनके वर्क्स में इसकी झलक मिल जाएगी। आखिरी के समय में ये कुछ ज़्यादा पॉपुलर नहीं रहे, कुछ ही इनके वर्क्स लिखे। इनको कैंसर हो गया था इसोफेगस का, श्वास नली का, और सेकेंड ऑफ दिसंबर एटीन नाइनटीन एटी फाइव में इनका देहांत हो गया था। कुछ बहुत ही मशहूर works, Whitsun Wedding 1964, High Windows 74, Jill 1946, Girl in Winter 1947 and The Less Deceived 1955। Whitsun Wedding एक बहुत कमाल का पोइट्री कलेक्शन है जिसके अंदर इन्होंने अपनी यात्रा की बात करी है जब ये मेट्रो में जा रहे थे हल की तरफ। और द लेस डिसीव्ड में भी बहुत कमाल के वर्क्स हैं, दोनों ही का मेरे पर्सनल जुड़ाव है क्योंकि मेरे पोस्ट ग्रेजुएशन में ये थे, तो बहुत ही कमाल के वर्क्स दोनों ही। ज़रूर पढ़िएगा और अपने विचार शेयर कीजिएगा। बहुत कमाल के writer हैं, बहुत फीलिंग के साथ बहुत छोटी-छोटी कविताएं लिखते हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for listening.